प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
सबसे पहले तो गॉस्पेल हॉल असेंबली ने मुझे इस तरह से जो इनविटेशन दिया कि मैं क्लास लूं, उसके लिए मैं मंडली का और मंडली के जो अगुए हैं उन सब का बहुत आभारी हूं। उसके अलावा जितने लोग आज प्रभु का वचन सुनने के लिए एकत्रित हुए हैं, मैं उन सब का भी आभारी हूं। और प्रभु से मेरी प्रार्थना है कि ये सीरीज, जैसा ब्रदर रवि ने कहा, आ, तीन महीने का सीरीज, इसमें हम मंडली से संबंधित मसीही मंडली या क्रिश्चियन चर्च के बहुत सारे आधारभूत उपदेशों को देंगे, लेंगे। और मेरी प्रार्थना है कि प्रभु आप सबको इन क्लासेस के द्वारा अनुग्रह दें। आरंभ में मैंने जो विषय चुना है वो है प्रभु का वचन। प्रभु का वचन या प्रभु के वचन के बारे में हम क्या विश्वास करते हैं और क्या हमें जानना चाहिए, इस विषय पर एक चीज मैं पहले से याद दिला दूं कि यहाँ जो मैं क्लासेस ले रहा हूं ये बाकायदा क्लासेस हैं, संदेश नहीं है। संदेश में एक पद होता है, एक या दो पॉइंट होते हैं, ज्यादा से ज्यादा तीन पॉइंट होते हैं। मैं जो ले रहा हूं ये क्लासेस हैं। इस कारण सभी लोगों से, सभी भाइयों और बहनों से मेरा अनुरोध है कि कृपया डायरी पेन लेकर बैठें और मैं जो पद यहाँ बोलता जाता हूं, हो सकता है कोई भाई कमेंट बॉक्स में उन पदों को डालते जाएं। यदि कोई इस तरह से करता है तो उनसे एक अनुरोध है कि कंप्लीट पद कोट ना करें, सिर्फ रेफरेंस टाइप करें, जिससे कि जो लोग प्रभु का वचन, प्रभु के वचन के लिए अध्ययन के लिए आए हैं, वे प्रभु का वचन खोलकर, जिस तरह से हम चर्च में बैठकर प्रभु के वचन के अध्ययन करते समय बाइबल खोलकर अपने आप पढ़ते हैं, उस तरह से पढ़ने के लिए लोगों को प्रेरित कर सके। इसलिए कंप्लीट वर्स पोस्ट ना करें, ये मेरा अनुरोध है। रेफरेंसेस पोस्ट करेंगे तो लोगों के लिए उपयोगी होगा। प्रभु के वचन की जो फंडामेंटल डॉक्ट्रीन्स है, उनके अध्ययन के समय या अध्ययन करते समय मैं और भी बहुत सारे विषय सेलेक्ट कर सकता था, लेकिन क्यों मैंने पवित्र बाइबल के बारे में या प्रभु के वचन के बारे में हमें क्या-क्या जानना चाहिए, ये विषय हमने क्यों सेलेक्ट किया है, वहाँ से मैं स्टार्ट करना चाहता हूँ। मसीही लोगों को एक सेपरेट ग्रुप किसने बनाया? प्रभु के वचन ने। हमारे चर्चेस में जो कुछ होता है उन सबने हमको नहीं, मसीही नहीं बनाया। परमेश्वर के वचन ने और परमेश्वर के वचन के आदेशों ने हमको मसीही बनाया या सच्चाई जानने को हमें प्रोत्साहित किया और सच्चाई जानने के कारण हम मसीही बने। इस कारण जिस पुस्तक ने हमें जीवन में दिशा दी है, उस पुस्तक का क्रमबद्ध अध्ययन उपदेशों के अध्ययन में पहली कड़ी है। और हम सब इस बात को सामान्य जीवन में जानते हैं। आजकल इलेक्ट्रॉनिक्स का युग है और घरों में इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बढ़ते ही जा रहे हैं। जब भी हम कोई इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट खरीद के घर पे लाते हैं तो हमेशा उसके साथ एक बुकलेट जरूर देते हैं वो लोग। इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में इवन एक मोबाइल आप खरीदते हैं तो मोबाइल का जो पैकेट आता है उसके अंदर जरा सी डायरी नुमा एक पुस्तक होती है, उसमें मोबाइल से संबंधित सारी जानकारी दी जाती है और जो व्यक्ति मोबाइल खरीद रहा है उससे ये उम्मीद की जाती है कि मोबाइल के उपयोग के पहले उस डायरी को खोलकर उसमें मोबाइल संबंधित जो आवश्यक जानकारियाँ दी गई हैं उन सब जानकारियों को पहले पढ़े, समझे और उसके बाद मोबाइल को हाथ लगाए। जो दुकानदार है उसे मालूम होता है कि ज्यादातर लोग लापरवाह हैं और इसलिए अच्छे दुकानदार जब आप मोबाइल खरीदते हैं तब एक बात जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है वो एक बात जरूर बोल देता है, देखिए भाई साहब, इसको घर ले जाकर इसका उपयोग करने से पहले जब आप पहली बार उपयोग करते हैं उसके पहले आठ घंटे इसको चार्ज कर लें।
ये सब आवश्यक जानकारियाँ उस मैनुअल में दी रहती हैं जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट के साथ आता है। इसी तरह से परमेश्वर ने अपनी सृष्टि मनुष्य को जब इस पृथ्वी पर रखा और जब मनुष्यों की संख्या बढ़ने लगी, तब परमेश्वर ने मनुष्यों को लिखित रूप से अपना वचन, अपने आदेश, अपने निर्देश निर्देश और उसके अलावा अपना जो बुलावा है या बुलाहट उसे स्पष्ट किया। तो यदि मोबाइल जैसी छोटी सी चीज जिसको, जिसमें से चार हम एक जेब में डाल के घूम सकते हैं, उस छोटी सी चीज के लिए यदि मैनुअल पढ़ना जरूरी है, तो मनुष्य जैसा एक मनुष्य जैसी एक सृष्टि जिसको परमेश्वर ने असीमित बुद्धि दी है और जो अपने बुद्धि के बल पर चाँद पर पहुँच चुका है और जल्दी ही जो मंगल ग्रह पर पहुँच जाएगा और जो मंगल पर बाकायदा सेटल होने की तैयारी में है, ऐसे मनुष्य के बारे में, मेरे बारे में, आपके बारे में प्रभु का जो वचन जो कुछ कहता है उसको समझना हमारे लिए जरूरी है। इस कारण इस विषय को मैंने अपने पहले विषय के रूप में चुना। जब भाई रवि ने मुझसे फंडामेंटल डॉक्ट्रिन्स की बात कही तो ये इसको पहले विषय के रूप में जो चुना उसका पहला कारण है कि जरा सी चीज के लिए हम यदि मैनुअल, हमें मैनुअल पढ़ना जरूरी है तो असीमित बुद्धि के मालिक मनुष्य को परमेश्वर ने उसके बारे में जो डिटेल में जो वचन दिया है, जो एक सामान्य मैनुअल से बहुत अधिक है, उसको पढ़ना, उसको समझना जरूरी है। इवन वो क्या है ये समझना जरूरी है। कहीं ऐसा ना हो कि जो मैनुअल हमें पढ़ना है उसके बदले कुछ और पढ़ रहे हों। मुझे अभी भी याद है, आज से कुछ साल पहले जब इंटरनेट आया ही आया था, मैं जिस इलाके में हूं यहाँ लगभग 24 साल से इंटरनेट उपलब्ध है और जैसे ही आया था मैंने ले लिया। उस समय हर हफ्ते में दो दो तीन तीन बार जो है लाइन टूट जाए, मतलब डिस्कनेक्ट हो जाए। तो लेकिन बहुत हेल्पफुल लोग थे, जब भी बुलाते थे वो कनेक्शन उसको फिक्स कर देते थे। एक बार मैंने बुलाया तो एक बेगम ने उठाया, अपना नंबर वगैरह बताया। मैंने कहा कि मेरा इंटरनेट कट ऑफ हो गया है, उसको जरा अपने सर्वर से रिकनेक्ट कर दीजिए। तो उनका प्रश्न था कि एक्सप्लोरर में क्या दिखता है? मैंने कहा कि मैडम एक्सप्लोरर की बात नहीं हो रही, कनेक्शन नहीं है। अगला प्रश्न, एक्सप्लोरर में आपने कोई वेबसाइट देखा क्या? मैंने फिर बोला कि मैडम मैं एक्सप्लोरर की बात नहीं कर रहा। आजकल जो गूग जो गूगल का जो ब्राउजर है जिसे सब लोग यूज करते हैं, आ, किसी जमाने में सबसे पहला ब्राउजर एक्सप्लोरर नाम से आता था। मैंने कहा कि मैडम कंप्यूटर कनेक्ट नहीं हो रहा है, मैं आपसे ये अर्ज कर रहा हूँ कि इंटरनेट कनेक्शन नहीं है। अगला प्रश्न, एक्सप्लोरर में आपको क्या दिख रहा है? मैंने सर पीट लिया। मैंने पूछा कि बेगम आप क्या देख रही हैं? तो उन्होंने कहा मैं यहाँ एक्सप्लोरर देख रही हूँ। यदि जहाँ पर उत्तर देखना है उसको देखने के बदले इधर उधर देखेंगे तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। सामान्यतः जब मैं किसी को बुलाता था उस ऑफिस से तो वो लोग सर्वर देखते थे। सर्वर पर एक कंट्रोल पैनल है, मेरे नाम से अलग से कंट्रोल पैनल है, जॉनसन फिलिप नाम से। उस कंट्रोल पैनल को देखते थे और यहाँ बेगम जो है ऐश कर रही थी, एक्सप्लोरर देख रही थी। मैंने सर पीट लिया। मैंने कहा कि मैडम हम तृप्त हो गए, मैं कट कर रहा हूँ, मैं दोबारा बुलाऊँगा क्योंकि 20-25 टेक्नीशियंस होते हैं, अगली बार किसी और से कनेक्शन हो जाएगा, मेरा काम हो जाएगा। मैंने कट किया, दोबारा बुलाया तो कोई और मिला जिसको विषय मालूम था। तो यदि जहाँ देखना है सही दिशा के लिए, वहाँ देखने के बदले हम गलत दिशा में देखेंगे तो गलत ही उसका उत्तर आएगा, हम समस्या का समाधान नहीं कर पाएँगे। इसलिए भी जरूरी है कि हम प्रभु के वचन के बारे में पहले देख लें और ये भी समझ लें कि प्रभु के वचन के बारे में प्रभु का वचन क्या कहता है और हमको क्या समझना चाहिए। अब सवाल ये उठता है कि ओके, दुनिया में तमाम तरह के रिलीजन्स हैं। मसीही विश्वास एक रिलीजन नहीं है, लेकिन रिलीजन के रूप में माना जाता है, इसलिए थोड़ी देर के लिए हम मसीही विश्वास को भी एक रिलीजन मान लें। दुनिया में लगभग 12 से 20 के बीच में मुख्य रिलीजन है। इनमें से हर धर्म हर धर्म का अपना एक धर्म ग्रंथ है।
इनमें से कौन है जो अपने धर्म ग्रंथों को बहुत अधिक आदर देते हैं? मैं ये प्रश्न इसलिए पूछ रहा हूँ कि हम मसीहियों को गैर मसीहियों के सामने लज्जित होने की बात है कि हम अपने धर्म ग्रंथ को जो आदर देना चाहिए वो नहीं देते हैं। मैं धर्म ग्रंथ कॉमन शब्द यूज कर रहा हूँ, परमेश्वर का वचन एक्चुअली धर्म ग्रंथ नहीं है, परमेश्वर का वचन परमेश्वर का वचन है। लेकिन जब हम हर धर्म के पुस्तकों की बात कर रहे हैं इसलिए मैं वो कॉमन शब्द यूज कर रहा हूँ। सिखों को जरा देख लीजिए, वे अपने धर्म ग्रंथ को गुरु ग्रंथ कहते हैं। जी नहीं, गुरु ग्रंथ नहीं कहते हैं, वे अपने धर्म ग्रंथ को गुरु ग्रंथ साहेब कहते हैं। वो साहेब शब्द आदर सूचक शब्द है। मुस्लिम्स को देख लीजिए, वे अपने धर्म ग्रंथ को इतना पवित्र मानते हैं, इतना पवित्र मानते हैं कि बिना हाथ धोए, हाथों के शुद्धिकरण के बिना वे अपने धर्म ग्रंथ को हाथ नहीं लगाते हैं। मसीही जगत, मसीही जगत की यदि बात की जाए तो एक दो बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये पृष्ठभूमि इस विषय की गंभीरता को समझने समझाने के लिए बहुत जरूरी है। संडे को जरा ध्यान दें, बहुत सारे चर्चेस में लोग जब आके बैठते हैं तो यदि कुर्सियाँ नहीं है, ऐसे बहुत सारे चर्चेस है जिसमें अभी भी लोग चादर पर जमीन पर बैठते हैं। बाइबल लेकर आए, जमीन पर बैठने से पहले लोग क्या करते हैं, अधिकतर लोग बाइबल को जमीन पे पटक देते हैं। मैं पटक शब्द का उपयोग इसलिए कर रहा हूँ कि ज्यादातर लोग किसी भी तरह के आदर के साथ बाइबल को जमीन पर नहीं डालते हैं, इसलिए मैंने पटक शब्द का उपयोग किया। इवन जिन असेंबलीज में लोग कुर्सी पर बैठते हैं, वहाँ कई लोगों की आदत है कि आए और कुर्सी पर बैठने से पहले बाइबल को जमीन पे पटक दिया और जब जरूरत ही उठा लिया। इस बीच पैर भी लग रहा है, बच्चे दौड़ते हैं तो उसके ऊपर से दौड़ते हुए भी जाते हैं। हम लोग पवित्र बाइबल को आदर देना नहीं जानते हैं। आज से कुछ साल पहले मैं जिस चर्च में था, ग्वालियर, मध्य प्रदेश, वहाँ एक ब्रिटिश आदमी मेंबर था।
ग्वालियर की एक कंपनी में वो मैनेजर थे। वो तो आते ही बाइबल को ज़मीन पर पटक देते थे और बाद में जब बाइबल उठाने की नौबत आती तो पैर से बाइबल को अपने पास खिसकाते थे, पैर से। देख के मेरे रोंगटे खड़े हो जाते थे। एक घटना और बताना चाहता हूँ, ये तो हो गई अंग्रेज़ की बात। हम भारतीय लोग प्रभु के वचन का कितना आदर करते हैं। आज से लगभग 20 साल की बात है, ये घटना डिटेल में इंडियन एक्सप्रेस में आई थी। आंध्र प्रदेश में एक सज्जन ने अमेरिका के किसी मिशन एजेंसी का पैर पकड़ा कि यहाँ पर लोग बाइबल के बिना मर रहे हैं और हमारी मदद कीजिए। संयोग से बहुत पैसे वाली मिशन एजेंसी था, थी। उनको हिंदुस्तान पर बड़ी दया आई और उन्होंने इतने बाइबल भेजे, इतने बाइबल भेजे कि जहां पानी के जहाज़ से उतारा उसको तो एक बड़ा सा ट्रक नीचे से ऊपर तक भर गया। उस आदमी ने तुरंत उसका बांटने वगैरह का कोई इरादा नहीं था, ईसाई था लेकिन बांटने का कोई इरादा नहीं था। एक ट्रक भर के जब बाइबल जह, पानी के जहाज़ से उतरा तो उसने क्या किया कि शिवकाशी, जहाँ पर हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा फटाके बनाए जाते हैं, शिवकाशी के एक एजेंट को बुला के कहा कि एक ट्रक भर के किताबें हैं, रद्दी है, क्या कीमत दोगे? शिवकाशी वाले की तो बाँछें खिल गई कि एक ट्रक भर के रद्दी, हमको तो सौ जगह से कलेक्ट करना पड़ता है, ये एक ही जगह से रद्दी मिल रही है। उसने तुरंत सर्वोत्तम कीमत ऑफ़र किया। इस आदमी ने बेच दिया, कंप्लीट ट्रक बाइबल बेच दिया। शिवकाशी वाला खुशी खुशी उस ट्रक को ले गया। देव योग से किसी मसीही को यह खबर मिली, उसने पुलिस में खबर दी और पुलिस ने उस ट्रक को बरामद कर दिया। लेकिन केस में चला गया, सारे के सारे बाइबल जो है कहीं तो भी पुलिस स्टेशन के आसपास उतार के डाल दिए गए। पानी बरसा, वो हुआ, ना तो शिवकाशी वालों के काम आया, ना पुलिस स्टेशन वालों के काम आया, किसी के काम नहीं आया। लेकिन ये आदमी चूँकि कीमत ले चुका था, उसने कीमत वापस करने से मना कर दिया। मसीही लोग बाइबल को कितनी इज़्ज़त देते हैं। इसके दो हफ़्ते की बात है कि वहीं उसी इलाके के एक आदमी ने दो ट्रक बाइबल उतारे, पानी के जहाज़ से आया था, और दोनों ट्रक शिवकाशी वालों को बेच दिए। इसको भी पकड़ा, लेकिन वो सारे बाइबल बर्बाद हो गए। जहाँ एक मुस्लिम हाथ धो के अपने धर्म ग्रंथ को हाथ लगाता है। जहाँ एक सिख अपने धर्म ग्रंथ को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं तो सिर्फ सर पे रख के ले जाते हैं और साथ में एक आदमी चंवर ढुलाता हुआ चलता है कि कोई मक्खी ना बैठ जाए, इतना आदर देते हैं। तब मसीही जगत की यह स्थिति है कि हम अमेरिका के लोगों को उल्लू बनाकर ट्रक के ट्रक बाइबल्स हिंदुस्तान में उतार रहे हैं और जैसे ही वो उतर गए वैसे ही शिवकाशी में पटाखे वालों को बेच रहे हैं, जिससे कि उससे पटाखा बनाया जा सके। इस तरह के और भी उदाहरण मैंने देखे हैं। इससे भी बड़ी मात्रा में मसीही पुस्तकें, बाइबल्स नहीं मसीही पुस्तकें मंगाया, रद्दी के मोल बेच दिया। आरंभ में मैंने ये जो उदाहरण आपको बताए, ये इसलिए बताए कि हमें प्रभु के वचन का जब हम अध्ययन करते हैं तो बहुत ही लज्जा के साथ प्रभु के वचन को अप्रोच करना चाहिए कि दुनिया में मनुष्य के बनाए हुए जो धर्म हैं उनके अनुयायी लोग अपने धर्म ग्रंथों को इतना आदर देते हैं और हम जीवित परमेश्वर ने पवित्र आत्मा की प्रेरणा से जिस वचन की रचना की है, जो जीवित और पवित्र और हर एक दोधारी तलवार से ज्यादा धारदार है, जो हमारे आत्मा को छेद देता है, जिससे कि हमारे अंदर जो अशुद्धता है वो हमसे हट जाए, उस वचन के साथ कैसा व्यवहार करते हैं। प्रिय भाइयों और बहनों, इस पृष्ठभूमि के साथ हम आगे बढ़ें। पवित्र बाइबल के अध्ययन में जब हम आगे बढ़ते हैं तो एक प्रश्न जिसका जवाब मैं देना चाहता हूं वो ये है कि इस विषय का टाइटल क्या है। इस विषय का अंग्रेजी टाइटल है Bibliology. बिब्लियोस या बिब्लोस का मतलब है पुस्तक, Bibliology का मतलब है हम एक विशेष सेंस में मसीही लोग Bibliology शब्द का उपयोग करते हैं पवित्र शास्त्र के बारे में। पवित्र शास्त्र क्या कहता है, पवित्र शास्त्र के बारे में हमारा विश्वास क्या है। हिंदी में इसी विषय को धर्मशास्त्र कहा जा सकता है। इसके बारे में दो तीन मुख्य पद मैं आपके सामने रखकर आगे बढ़ना चाहता हूं। इन पदों को हम कुंजी कह सकते हैं।
हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे तो उस समय हर किताब की कुंजी मिल जाती थी। आजकल की स्थिति मुझे नहीं मालूम है, मैं मध्य प्रदेश वगैरह के स्कूल सिस्टम से बहुत दूर हो गया हूँ। लेकिन यदि आप गणित पढ़ रहे हैं तो गणित की कुंजी खरीद लाइए, तो उसमें सारे के सारे प्रश्न सॉल्व किए हुए मिल जाते थे। तो कुंजी या की का मतलब है वह चीज जो हमारी कठिनाई को दूर करता है। प्रभु के वचन का जब हम अध्ययन करते हैं तो हर विषय से संबंधित कुछ कुंजियाँ हैं, कुछ चाबियाँ हैं, कुछ मास्टर कीज हैं जिनकी मदद से उस विषय के ऊपर बहुत ही महत्वपूर्ण प्रकाश पड़ता है। पवित्र शास्त्र से संबंधित जो सबसे महत्वपूर्ण पद हैं उनमें से पहला पद पहला पतरस तीसरा अध्याय पंद्रहवां पद है। पहला पतरस तीन का पंद्रह। ये एक्चुअली बाइबल से डायरेक्टली रिलेटेड ही नहीं है, लेकिन विषय की कुंजी है। नंबर वन, पहला पतरस तीन पंद्रह में हम पढ़ते हैं, तुम मसीह को प्रभु जानकर अपने मन में पवित्र समझो। अनुवाद गलत है, मैं अभी उसको करेक्ट अनुवाद बोलता हूं। आ, जो कोई तुमसे तुम्हारी आशा के विषय में कुछ पूछे तो उसे उत्तर देने के लिए सर्वदा तैयार रहो, लेकिन नम्रता और भय के साथ। ये कुंजी क्यों है अभी बताता हूं। मसीह को प्रभु जानकर अपने मन में पवित्र समझो, ये एक गलत ट्रांसलेशन है। अंग्रेजी में ट्रांसलेशन गलत हुआ और अंग्रेजी को देख के उसको ऐसा का ऐसा हिंदी में उतार दिया गया है। ग्रीक भाषा में ये कहा गया है, मसीह को प्रभु जानकर अपने मन में सबसे उन्नत स्थान प्रभु को दो। मसीह को प्रभु तो बहुत लोग जानते हैं, इवन अपने राष्ट्र में बहुत सारे जो राजनैतिक लोग थे, बहुत सारे गैर मसीही लोग हैं, वो भी प्रभु यीशु को बहुत आदर देते हैं। लेकिन प्रभु के एक बच्चे के लिए यह पर्याप्त नहीं है। प्रभु के बच्चे के लिए मसीह को प्रभु जानकर, प्रभु मीन्स जो सर्वे सर्वा है, जो सर, सब चीजों का के ऊपर है और सब चीजों का शासक है, जानकर अपने मन में सर्वोन्नत, सबसे उन्नत स्थान प्रभु को दो। हम में से कई लोग अपने जीवन में अन्य चीजों को बहुत ऊँचा स्थान देते हैं।
कई लोग अपने बेटे या बेटी को सबसे उन्नत स्थान देते हैं। बेटे ने कुछ कह दिया, बेटी ने कुछ कह दिया, चाहे वो परमेश्वर के वचन के विरुद्ध हो, हम वही करेंगे। कई लोग अपनी पत्नी या पति को सबसे उन्नत स्थान देते हैं। मेरा कहना यह नहीं है कि आप इन लोगों की उपेक्षा करें, जी नहीं, लेकिन सबसे सर्वोन्नत स्थान प्रभु को देना है। प्रभु जो कहते हैं उसके आधार पर मुझे अपनी पत्नी या अपने पति का ख्याल रखना है, अपने बेटे या बेटी का ख्याल रखना है। ये है जो सर्वोन्नत स्थान देने का मतलब है। प्रभु का वचन हमारे विश्वास के बारे में जब दूसरे लोग हमसे पूछते हैं तो उसके उत्तर देने के बारे में हमको जो दिशा देते हैं, उस दिशा निर्देशन में सबसे पहले ऐसा क्यों कहते हैं कि मसीह को प्रभु जानकर अपने मन में सर्वोन्नत स्थान दो? इसलिए कि यदि एक मसीही को अपने, अपना जीवन सफलता से बिताना है तो जो उसका प्रभु है उस प्रभु को प्रभु जानना भी जरूरी है, प्रभु मानना भी जरूरी है। इनमें बहुत फर्क है। हम में से बहुत सारे लोग हैं जो प्रभु यीशु को प्रभु मानते हैं, प्रभु जानते हैं, लेकिन प्रभु मानते नहीं हैं। इस कारण प्रभु को हमारे जीवन में जो आदर देना है वो आदर हम नहीं देते। लेकिन यदि हम प्रभु को प्रभु जानेंगे भी, मानेंगे, तब प्रभु को हमारे जीवन में सबसे उन्नत स्थान, सर्वोन्नत स्थान देंगे। और जब ऐसा करेंगे तब हमारा जीवन इतना बदल जाएगा कि लोग हमसे पूछेंगे, जो कोई तुमसे तुम्हारी आशा के विषय में कुछ पूछे। जब प्रभु को हमारे जीवन में हम सर्वोन्नत स्थान देंगे तो हमारे जीवन में एक ऐसी आशा आएगी, एक ऐसी खुशी आएगी जो मनसा वाच्या कर्मणा हम प्रकट करेंगे। हम जो सोचते हैं उसके द्वारा, हम जो करते हैं उसके द्वारा, हम जो बोलते हैं उसके द्वारा हम प्रकट करेंगे। आपने किसी ऐसे मसीही मित्र को देखा है क्या जो अपने विश्वास के बारे में बड़ी लंबी चौड़ी हाँकता है, लेकिन जरा सी समस्या आए तो अरे बाप रे, मुझे पहले ही मालूम था कि आज कुछ नहीं होने वाला।
कोई एप्लीकेशन लगाया है, किसी ने पूछा कि एप्लीकेशन लगा दिया है लेकिन कुछ होने जाना वाला नहीं है, सब मनुष्य की इच्छा के अनुसार होगा। किसी भाई से कहा सुनी हो गई, ये पूछा जा रहा है कि फलाने भाई से आपकी कहा सुनी हो गई, अरे कहा सुनी कहा, वो उसका मुंह खराब है। ये जो नजरिया है, ये जो बोलने का तरीका है, हमारे चारों तरफ जो लोग हैं वो देखते हैं, उनके ऊपर असर होता है और वे लोग जानते हैं कि ये व्यक्ति लंबी चौड़ी हाँकता जरूर है, लेकिन इसके जीवन में जिस प्रभु के बारे में लंबी चौड़ी हाँकता है उसके बारे में उसके प्रति विश्वास नहीं है। लेकिन एक दूसरी ओर एक व्यक्ति, मान लीजिए उसके बच्चे का एक्सीडेंट हो गया है। मैं बच्चे के एक्सीडेंट के बारे में इसलिए बोल रहा हूं कि मैं फर्स्ट हैंड इस बात को जानता हूं। आज से कुछ साल पहले मेरे बेटे का एक्सीडेंट हुआ था। एक ओवरटेक करते हुए ओवर स्पीडिंग बस ने उसको डायरेक्टली टक्कर मारी। उसका हेलमेट जो नया था पांच या छह जगह से क्रैक हो गया, हाथ की उंगलियां टूट गई, पैर में फ्रैक्चर आया, घुटना जस्ट घुटने के नीचे से हड्डी टूट के नीट क्रैक हो गया। जब इस तरह की घटना होती है और यदि पूछा जाए तो दो तरह से या तीन तरह से हम रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। पहला ये कि हम ड्राइवरों को गाली देना शुरू करें और पूरे समय गाली देते रहें। दूसरा ये हो सकता है कि हम कहें कि ड्राइवर लोग लापरवाह हैं और प्रभु ना बचाते तो बेटा गुजर गया होता। तीसरा ये भी हो सकता है कि प्रभु शायद बेटे को और हम माँ-बाप को कुछ सिखाना चाहते थे, इसलिए प्रभु ने अनुमति दी कि इस तरह से दुर्घटना हो जाए, लेकिन प्रभु ने उसके जीवन को बचा कर रखा। किसी भी घटना के प्रति हमारी प्रतिक्रिया अलग-अलग प्रकार की हो सकती है और लोग देख रहे हैं, हमारे चारों तरफ मसीही लोग भी देख रहे हैं, गैर मसीही लोग भी देख रहे हैं। ये लोग अंधे नहीं हैं। हमको ऐसा लगता है कि गैर मसीही लोग कुछ नहीं समझते, ये गलत बात है। वे लोग अच्छी तरह से समझते हैं। और जब हम इस तरह से जवाब देते हैं कि प्रभु ने जीवन दान दिया बेटे को, और इस जीवन दान के द्वारा प्रभु शायद बेटे से भी बात करना चाहते हैं, माँ-बाप से भी बात करना चाहते हैं, शायद प्रभु ये चाहते हैं कि हम कुछ और ज्यादा समर्पित जीवन बिताएँ। तो जो व्यक्ति इसे सुनता है, गैर मसीही की बात कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो कहा गया जो कोई तुमसे, ये विश्वासियों के बारे में नहीं है, ये अविश्वासियों के बारे में है मोस्टली। जो कोई तुम्हारी आशा के विषय में कुछ पूछे, आशा हमारे जीवन में दिखे तभी तो लोग पूछेंगे। तो जब हम प्रभु को अपने जीवन में सर्वोन्नत स्थान देकर यीशु को प्रभु जानेंगे और मानेंगे, तब हमारे जीवन में आशा आएगी। और जब हम उस आशा को अपने सोच, अपनी सोच के द्वारा, अपनी बोली के द्वारा और अपने कर्मों के द्वारा प्रकट करेंगे, तब दूसरे लोग पूछेंगे कि एक बात तो बताओ कि तुम्हारे जीवन में इतनी आशा है, इसका क्या कारण है? उनमें से कुछ लोग हो सकता है कि जबरदस्ती हमारे विश्वास का विरोध करना चाहते होंगे, लेकिन प्रभु का वचन कहता है कि तुम्हारी आशा के बारे में जो कुछ पूछे तो उसे उत्तर देने के लिए सर्वदा तैयार रहो। इसका क्या मतलब हुआ कि कोई व्यक्ति आके कहता है कि भैया तुम्हारे बेटे का एक्सीडेंट हुआ और तुम बड़ी शांति से खड़े हुए हो, तो हम पलट के, अरे भैया मैं टेंशन में खड़ा हूँ और तुमको जो है शांति शांति दिखाई देती है, तुम्हारी अकल घास चरने गई है कि इत्यादि बोलते हैं। मैंने ऐसा कई बार देखा है कि जब बेहद दुख में कोई मसीही भाई या बहन खड़े हैं और बड़ी लंबी चौड़ी हाँक रहे हैं, प्रभु ने बचा लिया, वो किया, ये किया, ये किया, लेकिन अंदर अंदर से फटने के लिए तैयार खड़े हुए हैं। बस फटने के लिए एक अवसर चाहिए, किसी ने आके पूछ लिया, फट पड़े। तो ये जो आशा है, दिखावटी आशा है। आशा के सिर्फ हम नाटक कर रहे थे। प्रभु का वचन याद दिलाता है कि आशा के बारे में कोई पूछे तो सर्वदा तैयार रहना। ऐसा नहीं कहा गया कि जब तुम घर जाके आराम करो तब उत्तर देने के लिए तैयार होना। सर्वदा का मतलब है सर्वदा, लेकिन एक कंडीशन है, नम्रता और भय के साथ। हम मसीही लोगों की आदत है कि जो लोग उत्तर देने की स्थिति में हैं या जो लोग उत्तर जानते हैं, वे लोग ईंट का जवाब पत्थर से देने की कोशिश करते हैं।
मैं इस बात को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ। आप में से कुछ लोगों को मालूम होगा कि ये जो मसीही विश्वास है उसमें ही मैंने अपोलोजेटिक्स नामक विषय में स्पेशलाइज किया। अपोलोजेटिक्स का मतलब है जो लोग मसीही विश्वास के बारे में उल्टे सीधे प्रश्न पूछते हैं उन लोगों को जवाब देने का शास्त्र, जो बाइबल के ऊपर आधारित एक शास्त्र है। अपोलोजेटिक्स में लोग अक्सर मुझे टोका करते हैं कि भैया वो बाइबल के विरुद्ध बोल रहा है और तुम बड़ी सौम्यता के साथ क्यों जवाब दे रहे, ईंट का जवाब पत्थर के साथ क्यों नहीं देते? ईंट का जवाब पत्थर से देना कोई भी कर सकता है, उसके लिए ना तो विश्वास की जरूरत है, ना ही सौम्यता की जरूरत है, ना ही बुद्धि की जरूरत है। शराबी लोग एक दूसरे से झगड़ते हैं, यदि आपने देखा हो तो एक नशे में जो बुरी बात बोलता है, दूसरा आदमी नशे में ही उससे ज्यादा बुरी बात का जवाब देता है। इवन बुद्धि नॉर्मल होना जरूरी नहीं है ईंट का जवाब पत्थर से देने के लिए। लेकिन प्रभु का वचन याद दिलाता है कि जब हम कोई व्यक्ति हमारी आशा के बारे में पूछे, नंबर वन उत्तर देने के लिए सर्वदा तैयार रहें। नंबर टू, जब भी उत्तर दें तो भले ही वो व्यक्ति हमारे विश्वास का विरोध करने के लिए हमसे पूछ रहा हो, नम्रता और भय के साथ जवाब देना है। ये बहुत जरूरी है। ये प्रभु के वचन के बारे में अध्ययन करते समय पहली कुंजी है। इस पहली कुंजी का उपयोग कहाँ आएगा ये थोड़ी देर के बाद स्पष्ट हो जाएगा। दूसरी कुंजी हम देखते हैं, दूसरा तिमोथी दूसरा अध्याय और पंद्रहवां पद। दूसरा तिमोथी दूसरा अध्याय पंद्रह, वहाँ हम पढ़ते हैं, अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य और ऐसा काम करने वाला ठहराने का प्रयत्न कर जो लज्जित ना होने पाए। हम सब अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य बनाना चाहते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। जो नम्रता के साथ जो मसीही जवाब देता है वो, और जो ईंट का जवाब पत्थर से देता है वो, सभी लोग अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य बनाना चाहते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। हाँ, ग्रहण योग्य जो बनाना चाहता है वो ये जानता है क्या कि किस तरह से अपने आप को ग्रहण योग्य बनाए, ये अलग बात है। और इस कारण आज जो प्रभु का वचन सुन रहे हैं, सभी भाई बहन लोग अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य बनाना चाहते हैं, लेकिन अपने आप को कैसे प्रभु के लिए ग्रहण योग्य बनाना है ये हम जानते हैं क्या? इसका उत्तर प्रभु के वचन में आगे दिया हुआ है, उसको जरा हम देख लें। अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य और ऐसा काम करने वाला ठहराने का प्रयत्न कर जो लज्जित ना होने पाए। तो दो चीजें हैं। नंबर वन, हम अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य भी बनाएँ और इस तरह से हम अपने जीवन में कर्म करें, ऐसा काम करने वाला मतलब कर्म करें जिससे कि हमें लज्जित ना होना पाए। और इसके लिए साफ-साफ लिखा है, जो सत्य के वचन को ठीक रीति से काम में लाता हो। हिंदी अनुवाद में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है। इसका करेक्ट अनुवाद यह है कि सत्य वचन को ठीक रीति से काम करने के द्वारा अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य और ऐसा काम करने वाला ठहराने का प्रयत्न कर जो लज्जित ना होने पाए। वो है इसका सही सही ग्रीक से अनुवाद, और इंग्लिश में यह अनुवाद करेक्ट है। हिंदुस्तान की अन्य कई भाषाओं में भी यह अनुवाद काफी सही सही दिया गया है। तो सत्य के वचन को, मतलब परमेश्वर के वचन को ठीक रीति से काम में लाने वाला व्यक्ति बनने के द्वारा अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य और ऐसा काम करने वाला ठहराने का प्रयत्न कर जो लज्जित ना होने पाए। जिसका मतलब यह हुआ कि फंडामेंटल डॉक्ट्रिन्स आदि सीखते समय सबसे पहले हमें सत्य के वचन को ठीक रीति से काम में लाना सीखना होगा। यह है कुंजी नंबर दो, जिसका हम उपयोग कुछ ज्यादा करेंगे, लेकिन कुंजी नंबर एक को भूल ना जाएँ। सत्य के वचन को ठीक रीति से काम में लाना, यूज करना होगा। आप कहेंगे कि ब्रदर, सत्य के वचन को ठीक रीति से काम में लाना तो बहुत आसान बात है, बाइबल को पढ़िए और उसके बाद जो है उसके बाइबल में जो कहा गया उसके अनुसार काम कीजिए। सुनने में बहुत आसान है, लेकिन बाइबल की जो छियासठ पुस्तकें हैं, जो परमेश्वर ने लगभग डेढ़ हजार साल के अंतराल में दी हैं, उसके बाद फिर और दो हजार साल हो गए हैं। कुल मिलाकर आज तक का आदम से ले आदम से लेकर आज तक का इतिहास जो छह हजार साल का हो गया है, इन छह हजार सालों में परमेश्वर ने अलग-अलग तरह से।
मनुष्यों से बात की है। अलग-अलग तरह से का मेरा मतलब ये नहीं है कि उद्धार के अलग-अलग रास्ते हैं। मेरे कहने का मतलब यह है कि पुराने नियम में जैसे परमेश्वर ने बलिदान ठहराए थे, नए नियम में जानवरों का बलिदान नहीं है। यह है मेरा कहने का मतलब अलग-अलग तरीके से। चर्च एज में प्रभु ने प्रभु भोज दिया है, इसके पहले के युगों में प्रभु भोज नहीं था। चर्च एज में बपतिस्मे की आज्ञा दी गई है, इसके पहले किसी युग में ऐसा नहीं था। चर्च एज के बाद जो आने वाले दो युग हैं, महोपद्रव का युग और सहस्त्र वर्ष के राज्य का युग, जब इस पृथ्वी पर मेरे आपके समान ही मनुष्य जिएँगे, उनके लिए ना तो बपतिस्मा है ना प्रभु भोज है। तो इस कारण प्रभु के वचन में अलग-अलग युगों के लिए कुछ बातें तो कॉमन कही गई हैं, कुछ बातें अलग कही गई हैं। सत्य के वचन को ठीक रीति से काम में लाने का मतलब यह है कि हम इस अंतर को बहुत स्पष्ट रीति से समझें। अच्छा, हिंदी अनुवाद में एक और परेशानी है। सत्य के वचन को ठीक रीति से काम में लाता हो अनुवाद हुआ है, जबकि ग्रीक भाषा में कहा गया है सत्य के वचन को सही सही विभाजित करता हो, डिवाइड करता हो। उसके लिए ग्रीक में जिस शब्द का उपयोग किया गया है वो बहुत बहुत इंटरेस्टिंग शब्द है जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। ग्रीक में जिस शब्द का यह अनुवाद है ठीक रीति से काम में लाता, ये गलत अनुवाद है। ग्रीक शब्द है ऑर्थोटोमियो, दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। ऑर्थो का मतलब है सीधा। ऑर्थोपीडिक सर्जन, ऑर्थोपीडिक सर्जन क्या करता है? एक्सीडेंट के बाद आपका हाथ, आपका पैर, शरीर की कोई हड्डी जो तुड़ मुड़ के टेढ़ी हो गई हो, उसको सर्जरी के साथ द्वारा जितना अधिक सीधा कर सकता है उतना सीधा कर, करे, इसलिए उसको ऑर्थोपीडिक सर्जन कहा जाता है। इसलिए यहां पर ऑर्थो का मतलब है सीधा, सही रीति से। टोमियो का क्या मतलब है या टोमोस का क्या मतलब है? टोमोस का मतलब है काटना, विभाजित करना। आपको मालूम है क्या, टॉन्सिल सर्जरी को टॉन्सिलेक्टमी कहा जाता है। टोमोस। अपेंडिसाइटिस, अपेंडिक्स की सर्जरी को अपेंडिक्टमी कहा जाता है, टोमी।
सर्जरी में जहाँ भी काट पीट होती है उसमें टोमी शब्द का शब्द इसलिए लगाया जाता है कि वो काटने को दिखाता है। तो ऑर्थोटोमियो का मतलब है कि प्रभु के वचन में सारे उपदेश जो एक दूसरे से मिले जुले तरीके से परमेश्वर ने दिया है, उसको सही रीति से विभाजित करके जो पुराने नियम के लिए है वो पुराने नियम के लिए, जो नए नियम के लिए है वो नए नियम के लिए हम सिखाएँ। ये है। तो इसलिए इस पद का सही सही ट्रांसलेशन ये होगा कि ऐसा विश्वासी बन जो सत्य के वचन को सही रीति से विभाजित करने के द्वारा अपने आप को परमेश्वर का ग्रहण योग्य सिद्ध करे और ऐसा काम करने वाला ठहराने का प्रयत्न कर जो लज्जित ना होने पाए। इसलिए मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, आज जो प्रभु का वचन सुन रहे हैं, सबको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि हम में से हर व्यक्ति के लिए जरूरी है कि हम प्रभु के वचन का इतनी गहराई से और इतनी गंभीरता से अध्ययन करें कि हम परमेश्वर के वचन का सही सही विभाजन कर सकें। आप कहेंगे ब्रदर जॉनसन, मुझे बाइबल स्कूल वगैरह में जाने के लिए ना तो समय है, ना जीवन में जो है अवसर है। मेरे प्रिय भाई और बहनों, बाइबल स्कूल कुछ विशेष लोगों के लिए है। प्रभु के वचन का अध्ययन हर विश्वासी के लिए दिया गया है। भजन संहिता 119 एक औसत विश्वासी ने लिखा था। वो ना तो प्रचारक था, ना भविष्यवक्ता था, ना ही याजक था। एक औसत विश्वासी था और युवा था। एक औसत युवा विश्वासी ने भजन संहिता 119 में प्रभु के वचन, वचन के बारे में, प्रभु के वचन के अध्ययन के बारे में कितना कुछ लिखा है। इससे एक बात स्पष्ट है कि प्रभु ने अपना वचन हर विश्वासी के लिए दिया है। उसकी उम्र चाहे कितनी भी हो, उसका एजुकेशन चाहे कितना भी हो, यदि वो प्रभु के वचन के अध्ययन के लिए समर्पित है तो वो प्रभु के वचन को समझ सकेगा। और इस कारण जब मैं कहता हूँ मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, प्रभु के वचन को सही रीति से विभाजित करना सीखें, तो मेरे कहने का मतलब ये नहीं कि आप भाग के बाइबल स्कूल चले जाएँ, जी नहीं। मेरे कहने का मतलब यह है कि प्रभु के वचन का गंभीर अध्ययन करें, और गंभीर अध्ययन के लिए ना तो बाइबल स्कूल में जाने की जरूरत है, ना किसी बाइबल कमेंट्री की जरूरत है।
ना ही थियोलॉजी में डिग्री लेने की जरूरत है। आप कहेंगे कि ब्रदर जॉनसन आप कैसी बात कर रहे हैं, आपके पीछे तो किताबों का भंडार रखा हुआ है। देखिए, मैं किताबों के विरुद्ध नहीं बोल रहा, ये किताबें मेरे पास हैं और सारी किताबें आपको दिख नहीं रही, इनसे भी ज्यादा है। लेकिन ये किताबें केक के ऊपर आइसिंग के समान है, बिना आइसिंग के भी केक केक है। उसी तरह से परमेश्वर के वचन के अध्ययन के लिए ये पुस्तकें मदद जरूर करती हैं, लेकिन आइसिंग के समान है। मतलब उसके बिना भी केक केक है, जिसका मतलब है कि उसके बिना भी आप परमेश्वर के वचन का स्वाद ले सकते हैं और परमेश्वर के वचन का अध्ययन कर सकते हैं। इस कारण आगे बढ़ने से पहले अगली बात मैं जो आपको याद दिलाना चाहता हूं वो ये है कि जो व्यक्ति गंभीरता से प्रभु के वचन का अध्ययन करना चाहता है उसके लिए एक बाइबल, अनेक हो तो और भी अच्छा है। अब तो हिंदी भाषा में बाइबल के कई ट्रांसलेशंस आ गए हैं, एक जो सामान्य लोग यूज करते हैं, उसके अलावा नई हिंदी बाइबल नाम से बाइबल सोसाइटी ने आज से लगभग चालीस साल पहले रिलीज किया था। डॉक्टर जे एच आनंद ने वो अनुवाद किया था, जिसमें मेरी भी हिस्सेदारी थी। नई हिंदी तो हिंदी बाइबल, नई हिंदी बाइबल, इस तरह से दो तीन हो तो अच्छा है, सर्वोत्तम है, लेकिन नहीं तो कम से कम ए, एक बाइबल, एक डायरी और एक पेन, इन तीनों तीनों चीजों के अलावा और कुछ नहीं चाहिए। हाँ, एक समर्पित मन जरूर चाहिए जिससे कि आप bible study के लिए समय निकाल सके। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसे कई लोग हैं जो अन्य चीजों का उपयोग करते हैं, मैं भी करता हूं, मेरे पीछे किताबों का भंडार है। लेकिन यदि प्रभु के वचन का गंभीरता से आप अध्ययन करना चाहते हैं तो इन सबको सिर्फ आइसिंग समझें। जो केक है वो आपके पास है, एक बाइबल, एक डायरी और एक पेन, इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। आप कहेंगे कि जॉनसन ब्रदर आप कैसी बात कर रहे हैं, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं और प्रभु ने मदद की तो इस विषय के आखिरी एक तिहाई में मैं इस बात का डिटेल आपको बताऊंगा कि किस तरह से कोई भी व्यक्ति एक बाइबल, एक डायरी और एक पेन लेकर प्रभु के वचन का इंटेंस, सघन अध्ययन कर सकता है।
हाँ, आप कहेंगे कि उसके अलावा ब्रदर कुछ और हो तो देखिए, दो चार बाइबल ट्रांसलेशन मिल जाए तो तुलना करने में बड़ी सुविधा रह जाती है, हो जाती है। अब जैसे आज मैंने आपसे कहा, सत्य के वचन को ठीक रीति से काम में लाता हो, उसका सही सही अनुवाद है जो सही सही उसको विभाजित करता हो। किसी और ट्रांसलेशन में हो सकता है वो उसको एक्यूरेटली ट्रांसलेट कर दे, तो इसलिए एक से अधिक ट्रांसलेशन हो तो अच्छा है। और यदि आप अंग्रेजी में कंफर्टेबल हैं तो अंग्रेजी में तो ट्रांसलेशंस की भरमार है। यदि आप मोबाइल पर बाइबल यूज करते हैं तो मोबाइल पर एक से अधिक ट्रांसलेशन आपको मिल जाएँगे। तो बाइबल, डायरी, पेन, उसके अलावा अगला क्या, एक से अधिक ट्रांसलेशन। और अगला क्या, यदि आपके पास सुविधा हो तो एक बाइबल डिक्शनरी जरूर खरीद लें। इसलिए कि बाइबल में यदि कोई शब्द आता है, जैसे किसी ने आपसे पूछा कि ये नहुश्तान क्या बला है, तो नहुश्तान क्या बला है, बाइबल डिक्शनरी को खोल लीजिए, बाइबल डिक्शनरी आपको बता देगा कि मरुभूमि में मूसा ने जिस सर्प को बनाकर टांग दिया था, उसके कुछ सौ साल के बाद लोग उस सर्प की आराधना करने लगे थे, उसको भगवान मानकर उसकी आराधना करते थे और उसको नाम दिया था नहुश्तान। तो यदि एक बाइबल डिक्शनरी और हो जाए तो इस तरह की जो बातें जो एकदम से दिमाग में नहीं आती हैं उन पर प्रकाश पड़ जाएगा। और अब बाइबल डिक्शनरीज कोई खास ज्यादा कीमत नहीं है, ये बात मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं। आप कहेंगे कि अच्छा और कुछ, तो मेरा अनुरोध है कि एक कंकॉर्डेंस खरीद लें। कंकॉर्डेंस क्या होता है? कंकॉर्डेंस डिक्शनरी के समान एक चीज है जिसमें एक शब्द ले लिया जाए तो उस शब्द से संबंधित जितने पद बाइबल में है सबकी लिस्टिंग होती है। मान लीजिए उद्धार का अध्ययन करना चाहते हैं तो आपने उसको खोला, उद्धार शब्द के नीचे आए तो पुराने नियम से लेकर नए नियम में उद्धार शब्द जहां जहां आया है सारे आपको पूरी लिस्टिंग मिल जाएगी, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। और कुछ? जी नहीं। मेरा अनुरोध है कि बाइबल अध्ययन आरंभ करते समय इनसे ज्यादा चीजों का उपयोग ना करें। एक बार जब आप दक्ष हो जाएं उसके बाद बहुत सारे टूल्स जोड़े जा सकते हैं। जब हम किसी चीज को स्टडी करते हैं तो बेहतर यह होगा कि ए बी सी डी से स्टडी करें। मैं एक अनुभव आपको बताकर समाप्त करना चाहता हूं। मैं बचपन से बेहद जिज्ञासु व्यक्ति था, क्यूरियस, हर चीज के बारे में क्यूरियोसिटी। इतना ही नहीं, हर चीज को सीखना चाहता था।
मेरे बचपन में टाइपिस्ट की नौकरी हर जगह हुआ करती थी और इस कारण टाइपराइटर हर जगह हुआ करते थे। बचपन से ही टाइप, टाइपराइटर देख के मुझे बड़ी दिलचस्पी हुई और जब मैं आठवीं में पढ़ता था तब ग्वालियर में एक किताब की दुकान थी, मसीही पुस्तकशाला, जो एक कैनेडियन मिशनरी चलाते थे। तो गर्मी के दिनों में वे लोग जब ठंडी जगह पे चले जाते थे तो पापा उनकी मदद के लिए उस दुकान को चला देते थे। मैं पापा के असिस्टेंट के रूप में वहाँ दुकान में बैठा करता था। दुकान के सामने दो टाइप, दुकान के सामने दो टाइप ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट थे। जिज्ञासा के कारण कई बार मैं वहाँ जाके खड़ा हो गया, देखा कि अरे वाह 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 वाह, लोग कैसे टाइप कर रहे हैं, उंगलियाँ टाइपराइटर पर थिरक रही हैं। मैंने पापा से बहुत अनुरोध किया कि मुझे टाइपिंग के लिए भेज दें। पापा आ, तैयार नहीं थे। एक अंकल को जब यह बात पता चली तो उन्होंने कहा कि देख, फिलिप अब्राहम का लड़का टाइपिस्ट बने ये मुझसे मंजूर नहीं है, तुझे तो कोई डॉक्टर बनना चाहिए, लेकिन हाँ तू टाइप सीख ले तो तुझे जीवन में कुछ फायदा हो गया। उन्होंने मुझे तीन रुपए दिए। उस समय तीन रुपए एक महीने की फीस थी। तीन रुपए में मैंने जाके टाइप ज्वाइन किया। मेरे पापा बहुत ही एक्सपर्ट, दक्ष टाइपिस्ट थे किसी जमाने में। तो चूँकि पैसा चाचा ने दिया था, पापा ने ज्वाइन करवा दिया। मैं जहाँ बैठा था वहाँ एक तरफ कोई बिजली की तेजी से टाइप कर रहा है, दूसरा तो आंधी तूफान की तेजी से टाइप कर रहा है। देख के हैरान हो गया। मुझसे मेरे गुरुदेव ने कहा था, वहाँ जो उस्ताद है, A S D F G type करो। तो मैं A S D F G type करता था और उस्ताद इधर या उधर किसी विद्यार्थी से बात करते तो मैं भी तेजी से टाइप करने की कोशिश करता। रिजल्ट क्या होता कि सारे के सारे कीज एक दूसरे से अटक जाते, फिर उस्ताद को बुलाना पड़ता, वो आके डांटते। चार दिन के बाद उस्ताद हैरान हो गए। उन्होंने पापा को बुला के कहा कि फीस मैं वापस कर दूँगा, बच्चे को ले जाइए। पापा ने बड़ी डांट लगाई, फीस वापस नहीं लिया, मेरी टाइपिंग बंद करवा दी। बाद में मैं बहुत रोया धोया, तब पापा ने भेजा, लेकिन मुझसे प्रॉमिस करवा दिया कि उस्ताद जो कहेंगे उसके हिसाब से A S D F G semicolon L K J H ही टाइप करूँगा, आगे बढ़ने की कोशिश नहीं करूँगा, क्योंकि बिना A S D F G training के उसके बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते।
ये मेरे लिए जीवन में एक बहुत बड़ा पाठ था, बहुत बड़ा पाठ। उसके बाद मैंने और बहुत सारी चीजें सीखने की कोशिश की। अंग्रेजी, मेरे पापा मुझे इंग्लिश मीडियम नहीं भेज पाए, मेरी सारी की सारी पढ़ाई हिंदी मीडियम में हुई। एमएससी पास करने के बाद पता चला कि एजुकेशन फील्ड में जाना हो, अंग्रेजी जानना जरूरी है। वहां मैंने आठवें क्लास में बच्चे जो ग्रामर पढ़ते हैं, ग्रामर की किताब, जरा सी डिक्शनरी, इन चीजों को लेकर जिस तरह से कोई आठवीं क्लास से सीखता है, एमएससी पास मैंने अंग्रेजी सीखने की कोशिश की। चालीस साल की उम्र में मैं तीसरा जब मुझे स्ट्रोक हुआ, ब्रेन स्ट्रोक, तब उत्तर भारत छोड़ के केरल आया। यहाँ मैं परदेशी था, मलयालम भाषा नहीं जानता था। बाकायदा आ आ ई ई लिखवा कर, मैंने अपने बाइबल स्कूल के विद्यार्थियों से लिखवा कर अपने कमरे में सब जगह चिपका रखे थे। बाल बनाते समय भी नजर उस पे जाती थी, आ आई ई। आज भी मेरे विद्यार्थी बोलते हैं कि सर हम वो दिन नहीं भूल सकते जब चालीस साल की उम्र के हमारे सर आई सीख रहे हैं, सब जगह चिपका हुआ है। जब मैं आ आ आई ई में दक्ष हो गया तो उसके बाद मलयालम के छोटे छोटे दो अक्षर के शब्द, तीन अक्षर के शब्द सब जगह चिपकाए। किसी भी फील्ड में यदि हम सीखना हो, मुझे ये पाठ मिल गया। जंप करने की कोशिश मत करो, फर्स्ट लेसन फर्स्ट। आज संध्या क्लोज करने के पहले मैं सभी भाई और बहनों को याद दिलाना चाहता हूं, हम में से हर व्यक्ति को एक दक्ष एक्सपर्ट बाइबल स्टूडेंट होना जरूरी है और ब्रदरन असेंबलीज इस विषय को बहुत अधिक महत्व देती हैं। इस कारण पहला पाठ यह है, बाइबल, डायरी, पेंसिल लेकर बैठें। मैं या अन्य लोग क्लास लेते हैं, नोट्स उतारते चले जाएं। और क्या करना है, प्रभु ने मदद की तो बहुत क्रमबद्ध तरीके से आने वाले दिनों में मैं इन चीजों को प्रस्तुत करने की कोशिश करूंगा। आज आप लोगों के समक्ष बैठकर इन बातों को प्रेजेंट करने के लिए प्रभु ने मदद की, उसके लिए मैं प्रभु का बहुत आभारी हूं। मंडली ने मुझे इस तरह से निमंत्रण दिया, मैं मंडली का आभारी हूं। इतने भाई बहन लोग इस अध्ययन को सुनने के लिए उपस्थित हुए, मैं सबका आभारी हूं। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।